Free subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ रोज पाएँ ऑसम नॉलेज वीडियोस।
दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि 301 redirect और 302 redirect में फ़र्क क्या है। ये Redirect हम यूज़ ही क्यों करते हैं, 301 क्यों यूज़ करते हैं और 302 यूज़ क्यों करते हैं। छोटा सा वीडियो और छोटे से वीडियो में आपको पूरा कॉन्सेप्ट और इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझ में आ जाएगा। देखते रहिए इस वीडियो को आगे। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं Jawabibaba channel. Let's begin. दोस्तों, Redirect तो आप समझते होंगे। आ, बचपन में आ, मेरे को याद है कि आपको भी याद होगा, अगर कोई किसी एक आप शॉप पर जाते होगे और वो शॉप बदल गई होगी तो वो शॉप वाला एक बोर्ड लगाता था, अभी भी शायद लगाते होंगे, कि ये दुकान आगे शिफ्ट हो गई है, अगली गली में शिफ्ट हो गई है। ऐसा याद है कि अगर आपने कभी देखा हो तो। ऐसा ही कुछ इंटरनेट की दुनिया में भी होता है कि अगर एक पेज से वेबसाइट शिफ्ट होके या उस वेबसाइट का कंटेंट शिफ्ट होके किसी दूसरे पेज पे चला गया है तो विजिटर्स को कैसे बताएं, वेबसाइट यूज़र्स को कैसे बताएं? उनको एरर तो दिखा नहीं सकते, वो तो बुरा काम हो जाएगा seo के लिए। तो उसको Redirect कर देते हैं। काफ़ी आसान तरीका है, Redirect कर दो। जो भी कस्टमर पुराने पेज पे आ रहा है वो ऑटोमेटिकली Redirect हो जाएगा नए पेज पे। तो इसलिए रीडायरेक्शन का यूज़ होता है। अब ये 301 और 302 क्यों, 302 क्या है? ये है रीडायरेक्शन कोड, ठीक है। 301 रीडायरेक्शन का यूज़ इसलिए होता है ताकि हम ये बता सकें कि ये परमानेंट मूव है, ठीक है। वो जो ओल्ड पेज है वो अब कभी भी वापस नहीं आने वाला है, वो मर गया, उसको ख़त्म कर दिया गया है। और जो नया पेज है अब यूज़र को हमेशा वहीं पर जाना है, ठीक है। अगर आपने Redirect लगाया है तो यूज़र तो ऑटोमेटिकली चला जाएगा, लेकिन ये काम सर्च क्रॉलर्स के लिए किया जाता है, क्योंकि सर्च क्रॉलर्स क्या करते हैं, हर पेज को इंडेक्स करते हैं, राइट। वो रो, रोबोट्स होते हैं, हर पेज को इंडेक्स करते हैं, उसकी पूरी पेज की जानकारी, उसके सारे एट्रीब्यूट्स अपने इंडेक्स में सेव करके रखते हैं ताकि उस पेज की रैंकिंग हो सके। अगर वो पेज ख़त्म हो गया तो उन उन क्रॉलर्स को ये बताना बहुत ज़रूरी है कि भाई ये जो पुराना पेज आपने कर रखा है ये ख़त्म हो गया है, इस पेज की जितनी भी लिंक इक्विटी है, जो भी इसके एट्रीब्यूट्स हैं वो आप नए पेज में ट्रांसफ़र कर दो और अपने रिकॉर्ड में ये सेव कर लो कि ये पेज ख़त्म हो गया। तो क्रॉलर्स को बताने के लिए रीडायरेक्शन कोड का यूज़ होता है। अब 302 आप समझ ही गए होंगे, काफ़ी आसान है। 302 इसलिए यूज़ होता है ताकि उन्हीं क्रॉलर्स को ये बताया जा सके कि ये टेम्परेरी मूवमेंट है, ठीक है। टेम्परेरी हम अपनी वेबसाइट का ये पेज दूसरे पेज पे दिखा रहे हैं और Redirect कर रहे हैं विजिटर्स को, लेकिन ये टेम्परेरी मूव है। पुराने पेज का कोई भी डेटा आप अपनी इंडेक्सेशन में से ना हटाओ, क्योंकि थोड़े दिनों बाद बहुत जल्द वो पुराना पेज वापस आ जाएगा और जो नया पेज है वो चला जाएगा। तो ये इसलिए कहा जाता है प्रॉपर डिफरेंस बताने के लिए क्रॉलर्स को कि परमानेंट रीडायरेक्शन है या टेम्परेरी रीडायरेक्शन है, इसका और कोई पर्पज़ नहीं है। seo में जैसा कि मैंने बोला, बहुत ज़रूरी है कि क्रॉलर्स को हम ये रीडायरेक्शन कोड के थ्रू बता सकें कि 301 परमानेंट हमने अपना ये कंटेंट मूव करा है या 302 टेम्परेरी हमने अपना ये कंटेंट मूव करा है। तो बहुत ही आसान है, आपको भी आसान लगा होगा और उम्मीद करता हूँ कि आपके इससे कॉन्सेप्ट क्लियर क्लियर हो गया होगा कि इनमें इन दोनों में फ़र्क क्या है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। कई लोग जो seo एक्टिविटीज़ करते हैं कई बार पूछते हैं कि 301 कब कब यूज़ करना है, 302 यूज़ करना है। तो I hope this this video would help you in understanding this concept. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और Subscribe कर दीजिए। इस तरीके के टेक्नोलॉजी ज्ञान वाले वीडियोज़ मैं अपने चैनल पर बनाता रहता हूँ। I will see you in the next one. Thank you.